Hi everyone, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Rahul Jaiswal एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल JR Tutorials में। फ्रेंड्स, आज अगेन आपके सामने एक मोस्ट इंपॉर्टेंट मैथ्स का Lecture video लेकर आ गया हूं दोस्तों, जिसमें हम पढ़ने वाले हमारे 8th standard के लिए मैथ्स सब्जेक्ट का जो हमारा चैप्टर चल रहा था फ्रेंड, जिसका नाम है चैप्टर नंबर 13 Congruence of Triangle. आज हम लोग इस पर्टिकुलर चैप्टर का लेक्चर नंबर 2 आपके लिए लेकर आ गए हैं, जो कि अगेन एक बहुत ही इंपॉर्टेंट Lecture video होने वाला है। तो दोस्तों, जैसा कि आपको पता है कि ये जो हमारा चैप्टर है Congruence of Triangle बहुत ही बेहतरीन चैप्टर माना जाता है, जिसमें हमने ट्रायंगल्स के केस में जो भी कॉन्ग्रुएंस की प्रॉपर्टी होती है कि कैसे हम लोग बता सकते हैं कि दो ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट है। जैसे हमने देखा था कुछ प्रॉपर्टीज कि साइड साइड साइड, अगर कोई भी ट्रायंगल के तीनों साइड सेम होंगे एसएसएस टेस्ट से हम लोग बता सकते हैं, angle side angle test, side angle side test, hypotenuse side test, ये हमने देखा था प्रीवियस लेक्चर में। तो अगर आपने पहला लेक्चर नहीं देखा है तो जाके देख लेना दोस्तों, क्योंकि पहला लेक्चर ही सबसे कंसेप्चुअल लेक्चर होता है और बेस लेक्चर होता है, तभी आपको आज का लेक्चर भी समझ में आएगा। तो जाके जरूर से पहला लेक्चर देख लेना अगर आपने नहीं देखा होगा तो। तो आज के लेक्चर नंबर 2 की शुरुआत करते हैं, जिसमें हमें पढ़ना है एक प्रैक्टिस सेट, जो कि इस पर्टिकुलर चैप्टर का आखिरी प्रैक्टिस सेट होने वाला है, यानी कि आज फाइनली हमारा ये जो चैप्टर है चैप्टर नंबर 13 भी कंप्लीट हो जाएगा। तो शुरुआत करते हैं प्रैक्टिस सेट नंबर 13.2। इसमें अगर देखा जाए तो there are two types of questions which are given here. सबसे पहला जो टाइप का क्वेश्चन है, इसमें आपको कुछ डायग्राम्स दिए रहेंगे और उसमें आपको पूछा है कि सबसे पहले वो डायग्राम में जो ट्रायंगल्स होंगे, दो ट्रायंगल्स जो होंगे, वो आपको प्रूफ करके दिखाना है कि दोनों ट्रायंगल्स जो है आपस में कॉन्ग्रुएंट है। तो कौन से टेस्ट से वो आपस में कॉन्ग्रुएंट होंगे वो बताना है, और कौन से रिमेनिंग जो साइड या फिर एंगल बच जाते हैं तो वो कैसे कॉन्ग्रुएंट होते हैं वो भी आपको बताना है। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर 1 का सबसे पहला यहाँ पे मैं एग्जाम्पल लूंगा, जो कि एक डायग्राम यहाँ पे दिया हुआ है। यहाँ पे आप देखोगे तो मैं बनाने की कोशिश कर रहा हूँ। Let suppose this is a diagram and यहाँ पे आपको एक तरीके से uh, दो ट्रायंगल, एक पूरा रेक्टेंगल दो है, दो ट्रायंगल में डिवाइड होता हुआ दिखाई देगा। इस प्रकार दिया हुआ है, that is M S T, ठीक है, this is T point, ये टी पॉइंट है और ये बी है, तो एम एस टी बी ये आपको दिया हुआ है। This is right angle, this is right angle, और यहाँ पे आपको क्लियरली बोल के रखा है कि ये जो साइड है और ये जो साइड है आपस में क्या है, कॉन्ग्रुएंट है, क्योंकि एक यहाँ पे सिंबल देते हैं ना, तो एक लाइन है और एक लाइन है, यानी कि ये जो साइड है और ये जो साइड है आपको क्या बोला है, कॉन्ग्रुएंट, ऐसा बोल के रखा हुआ है। तो बहुत सिंपल है। अब इसको हम लोग को क्या बताना है, सबसे पहले क्वेश्चन समझने की कोशिश करो। क्वेश्चन नंबर 1 जो है, इसमें पहला एग्जांपल ये है, आपको ये पूछा है कि ये दोनों ट्रायंगल जो है, एक ट्रायंगल आपका एमएसटी हो जाएगा, दूसरा ट्रायंगल आपका टीबीएम हो जाएगा। तो ये दोनों ट्रायंगल आपको बताना है कि कॉन्ग्रुएंट है, तो कौन से टेस्ट से कॉन्ग्रुएंट है, साइड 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 से है, साइड एंगल साइड से है, एंगल साइड एंगल से है, किससे है, ये आपको बताना है। और आपने एक बार बता दिया तो जो रिमेनिंग साइड बच जाएंगे या फिर जो रिमेनिंग एंगल बच जाएंगे उसको भी आपको लिख देना है कि वो लोग भी कॉन्ग्रुएंट होंगे। ठीक है दोस्तों, तो शुरुआत करते हैं। सबसे पहले यहां पे हम लोग कंसिडर करेंगे कि ये जो हमारा ट्रायंगल है, दो ट्रायंगल कौन कौन से हैं, in triangle MST and triangle TBM, यानी कि दो मेरा जो ट्रायंगल है, ट्रायंगल एमएसटी जो है और मेरा जो दूसरा ट्रायंगल है टीबीएम, इसमें आप देखोगे एक चीज हमें बोल के रखा है कि जो साइड एमएस है मेरा, जो मेरा साइड एमएस है ये कॉन्ग्रुएंट है ऑलरेडी, ये गिवन है ना हम लोग को, साइड एमएस जो है वो बीटी से कॉन्ग्रुएंट है, साइड टीबी बोल लो बीटी बोल लो एक ही बात है, तो साइड ये से कॉन्ग्रुएंट और ये क्या है गिवन है आपके लिए, ये आपको दिया हुआ है, this is given point. Okay, अब नेक्स्ट आप एक चीज अगर आप कंसीडर करोगे तो उसमें आपको एक और चीज यहां पे पता चलेगा कि जो एंगल है मेरा एमएसटी, एंगल की मैं बात कर रहा हूं, एंगल जो है मेरा एमएसटी और एंगल जो मेरा है टीबीएम, ये दोनों भी आपस में कॉन्ग्रुएंट है। एंगल जो है मेरा टीबीएम, ये दोनों आपस में कॉन्ग्रुएंट है क्योंकि दोनों ही 90 डिग्री है, करेक्ट है, ये दोनों 90 डिग्री है तो ये दोनों भी क्या हो जाएंगे, कॉन्ग्रुएंट हो जाएंगे, करेक्ट है। तो ये मेरा हो गया साइड, ये मेरा हो गया एंगल, और एक और साइड अगर मैं देखूंगा तो यहां पे आप देखोगे कि जो मेरा एमटी जो है, ये एमटी क्या है मेरे लिए, हाइपोटेनियस है ना, वी नो दैट. क्या आप देखोगे यहां पे आपको एक चीज देखने मिलेगा यहां पे कि आ, ये जो मेरा एम एस और टी है इसमें मेरा ये 90 डिग्री है, तो 90 के अपोजिट में, 90 के अपोजिट में यहां पे आप जब देखोगे दोस्तों कि ये जो है हाइपोटेनियस होता है, यानी कि 90 के अपोजिट वाला साइड क्या होता है, हाइपोटेनियस होता है। तो आप देखोगे तो हाइपोटेनियस मेरा जो है एमटी, हाइपो लिख रहा हूं मैं, हाइपोटेनियस पूरा आप लिख लो, लेकिन हाइपो में लिख रहा हूं शॉर्टकट। तो हाइपो जो मेरा एमटी है ये मेरा कॉन्ग्रुएंट हो जाएगा किससे, हाइपो एमटी से ही, यानी कि दोनों ही केस में, दोनों ही ट्रायंगल में मेरा हाइपोटेनियस दिया हुआ है। तो अगर मेरे पास एक हाइपोटेनियस है, दूसरा मेरे पास साइड है, तो डायरेक्टली मुझे और किसी टेस्ट की जरूरत ही नहीं है, सीधा हाइपोटेनियस साइड थियरम से हम लोग बता सकते हैं, हाइपोटेनियस साइड टेस्ट से हम लोग बता सकते हैं कि ये दोनों जो ट्रायंगल है, देयरफॉर हम लोग क्या बोल सकते हैं, ये जो ट्रायंगल है मेरा जिसका नाम है ट्रायंगल एमएसटी, ये मेरा कॉन्ग्रुएंट हो जाएगा किससे, ट्रायंगल टीबीएम से। और कौन से टेस्ट से कॉन्ग्रुएंट हुआ, ये दोनों कॉन्ग्रुएंट है by hypotenuse side test. Hypotenuse side से आपने प्रूफ करके दिखा दिया। देखो दोस्तों समझने वाली बात है, यहां पे हम इमेजिन कर रहे थे, हमको ऐसा लग रहा था कि ये साइड आ जाएगा, ये एंगल आ जाएगा और एक और कोई साइड आएगा, लेकिन साइड नहीं आया। इस बार क्या आया, हाइपोटेनियस आया। तो बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं, गलत टेस्ट से प्रूफ करके आ जाते हैं। तो गलत टेस्ट से प्रूफ नहीं करना। जब भी हाइपोटेनियस अगर होता है, कभी भी नाइंटी डिग्री का कोई एंगल दिया होता है, तो हमेशा मैं बोला हूं आपको फर्स्ट लेक्चर में भी बताया था कि कभी भी नाइंटी डिग्री अगर दिया है आपके एंगल में, यानी कि वो हाइपोटेनियस टेस्ट से ही प्रूफ होता है। तो ऑब्वियसली यहाँ पे नाइंटी डिग्री है, ये हाइपोटेनियस है, तो हाइपोटेनियस और ये साइड, तो हाइपोटेनियस साइड से प्रूफ हो गया कि ये ट्रायंगल और ये ट्रायंगल दोनों ट्रायंगल आपस में कॉन्ग्रुएंट है। तो जब ये दोनों ट्रायंगल आपस में कॉन्ग्रुएंट होंगे तो जब बचे हुए साइड होंगे वो भी कॉन्ग्रुएंट हो जाएंगे। तो ये सबसे पहला चीज जो आपने आपको प्रूफ करना था कि दोनों ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट है और कौन से टेस्ट से कॉन्ग्रुएंट है वो आपने बता दिया। अब एक और क्वेश्चन इसी में ये पूछा था कि जो रिमेनिंग साइड है उसको भी कॉन्ग्रुएंट बताओ। तो वी नो दैट कि ये जो साइड है मेरा एस टी, ये एमबी से कॉन्ग्रुएंट हो जाएगा, तो साइड एस टी जो है वो कॉन्ग्रुएंट हो जाएगा किससे, साइड एमबी से। क्यों हो जाएगा दोस्तों, बीएम लिख दो एमबी लिख दो, एक ही बात है। क्यों हो जाएगा, क्योंकि आपको पता है कि जब कोई दो दोनों ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट हो जाते हैं तो रिमेनिंग साइड्स या फिर रिमेनिंग एंगल्स भी कॉन्ग्रुएंट हो जाते हैं। यानी कि हम लोग लिखेंगे corresponding side of congruent triangle, CSCT। मैंने आपको बताया था दोस्तों सीएससीटी का मतलब होता है corresponding side of congruent triangle. आप भी शॉर्टकट सीएससीटी लिख सकते हो, एग्जाम में कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा, ठीक है। तो सीएससीटी यानी corresponding side of congruent triangle जो है, इससे ये प्रूफ होता है कि ये साइड जो बचा हुआ साइड है और ये साइड बचा हुआ, ये दोनों भी आपस में कॉन्ग्रुएंट है क्योंकि दोनों ट्रायंगल ही आपस में कॉन्ग्रुएंट है। और क्या बच रहा है देखो, तो ये एंगल जो है एम वाला, ये जो एंगल है एम वाला और ये जो ट्रायंगल है टी वाला, ये दोनों भी आपस में कॉन्ग्रुएंट हो जाएंगे। तो मैं क्या बोलूंगा कि मेरा जो एंगल है एस एम टी, एस एम टी, ये ट्रायंगल में एस एम टी, ये वाला जो एंगल है, ये वाला, ये वाला जो एंगल है एस एम टी में, और दूसरा जो मेरा ट्रायंगल है बी टी एम, देखो बी टी एम यानी कि ये वाला एंगल, तो ये एंगल और ये एंगल भी आपस में क्या हो जाएंगे, कॉन्ग्रुएंट हो जाएंगे। बी टी एम आपस में ये दोनों कॉन्ग्रुएंट हो जाएंगे। क्यों कॉन्ग्रुएंट हो जाएंगे? Because of corresponding angle of congruent triangle, C A C T. समझ में आ रहा है? साइड कॉन्ग्रुएंट रहेंगे तो सी एस सी टी लिखते हैं और एंगल कॉन्ग्रुएंट रहते हैं तो सी ए सी टी लिखते हैं। आपको मैंने बताया था फर्स्ट लेक्चर में, आपको याद होगा, नहीं भी याद होगा तो यहाँ पे आप सीख सकते हो कि अगर आपने एक बार प्रूफ करके दिखा दिया ना कि दोनों ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट है, तो जो बचे हुए रिमेनिंग एंगल्स या फिर बचे हुए रिमेनिंग साइड्स होते हैं वो भी आपस में कॉन्ग्रुएंट होते हैं बाय करस्पॉन्डिंग साइड। साइड रहेगा तो करस्पॉन्डिंग साइड, एंगल रहेगा तो करस्पॉन्डिंग एंगल, ये आपको याद रखना है। और कुछ एंगल बच रहा है क्या? देखो दोस्तों, और कुछ एंगल बच रहा है क्या? यस, एंगल बच रहा है ये वाला, ठीक है ना, टी वाला, ये वाला एंगल बच रहा है और ये वाला एंगल बच रहा है। इसका मतलब क्या है, एक मेरा है एंगल एस टी एम, कौन सा वाला, एस टी एम। अब इसको मिटा दो, इसका काम नहीं है। तो एस टी एम यानी कि ये वाला एंगल, ठीक है ना, और दूसरा जो मेरा एंगल है मेरा जिसका नाम है बी एम टी, यानी कि बी एम टी यानी कि ये वाला एंगल, तो ये वाला एंगल और ये वाला एंगल भी आपस में क्या हो जाएंगे, कॉन्ग्रुएंट हो जाएंगे, कॉन्ग्रुएंट टू बी एम टी। तो इसका मतलब क्या है, जो बचे हुए साइड थे वो और दोनों एंगल, ये आपने प्रूफ करके दिखा दिया कि ये भी दोनों आपस में क्या है, कॉन्ग्रुएंट है, because of side, corresponding side of congruent triangle, और जो बचे हुए एंगल है वो सी ए सी टी से। क्लियर है? बस इतना ही करना था और कुछ करना नहीं है इसमें। कितना सिंपल न्यूमेरिक एग्जांपल था, उम्मीद करता हूं कि आपको ये चीज समझ में आ गया होगा। बस आपको बताना था कि वो क्या है, कॉन्ग्रुएंट है और कुछ नहीं है। क्लियर है? अब चलते हैं एक और एग्जांपल। क्वेश्चन नंबर वन का पहला एग्जांपल मैंने बता दिया, एक और एग्जांपल कराऊंगा क्योंकि इसमें टोटल तीन एग्जांपल है। क्वेश्चन नंबर वन में तीन एग्जांपल है, तो पहला करा दिया, सेकंड में आप लोग को कराऊंगा वापस से, एंड थर्ड आपको होमवर्क दूंगा, ठीक है। उसके बाद जंप करेंगे सीधा क्वेश्चन नंबर टू की तरफ, जो कि बहुत सिंपल है। ओके, वापस चलते हैं हम लोग इसको रफ करके सीधा सेकंड एग्जाम्पल की तरफ। ओके, तो मैं इसको रफ कर लेता हूं, फिर चलते हैं दूसरा टाइप का एग्जाम्पल हम लोग को सॉल्व करना है। तो उम्मीद करता हूं कि ये कैसे हुआ, क्या हुआ, ये आपको समझ में आ गया होगा। बहुत सिंपल है दोस्तों, इसमें कुछ भी ज्यादा परेशानी आपको नहीं देखने मिलेंगे और बहुत ही सिंपल तरीके से इसको सॉल्व करना है। Okay, second example, let's write it down. Okay, क्या दिया हुआ है यहाँ पे क्वेश्चन? क्वेश्चन नंबर वन का ही सेकंड एग्जांपल मैं करा रहा हूं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर वन का ही चल रहा है अभी तक सेकंड एग्जांपल। तो यहाँ पे आप देखोगे एक डायग्राम इस प्रकार दिया हुआ है, मैं यहाँ पे ड्रॉ ड्रॉ करने की आपके लिए कोशिश करता हूं। Let's suppose this is the diagram, ठीक है। ये दो ट्रायंगल है, आपको दिख रहा है, ये एक ट्रायंगल, ये एक ट्रायंगल, ये दो ट्रायंगल आपको नजर आ रहा है। नाम मैं लिख देता हूं, this is P Q, this is R and this point is S, this point is T. P Q R S T दिया हुआ है और इसमें ऐसा क्लियरली बोल के रखा है कि ये वाला ये वाले से कॉन्ग्रुएंट है और फिर ये वाला ये वाले से कॉन्ग्रुएंट है। ऑब्वियसली ये इतना हमें देके रखा है और हमें प्रूफ करना है इसमें। प्रूफ मतलब क्वेश्चन ही हमारा वही है ना कि आपको सबसे पहले तो बताना है कि ये दोनों ट्रायंगल आपस में कॉन्ग्रुएंट होंगे, कौन से टेस्ट से कॉन्ग्रुएंट होंगे ये बताना है। उसके बाद बताना है जो रिमेनिंग एंगल और साइड बच जाते हैं वो आपस में कॉन्ग्रुएंट है, वो लिख के दिखाओ, ठीक है। चलो सॉल्व करते हैं इसको। सबसे पहले आप देखोगे यहाँ पे कि दोनों ट्रायंगल को कंसिडर कर लो। कौन से दो ट्रायंगल है यहाँ पे? इन ट्रायंगल कौन कौन से हैं? एक तो है आपका P R Q, in triangle P R Q, और दूसरा जो ट्रायंगल है आपका जिसका नाम आप कुछ भी रख सकते हो, एस आर टी लिख दो या फिर टी आर एस लिख दो, आपके ऊपर जो है। तो मैं लिखता हूं यहाँ पे एंगल टी आर एस।
पी आर क्यू ले लिया आपने और टी आर एस ले लिया। तो ये दोनों ट्रायंगल में आप जब कंसीडर करोगे तो इसमें दो चीज तो ऑलरेडी देके रखा हुआ है मैं, क्या कि जो मेरा पी आर जो साइड है, साइड मेरा पी आर जो है वो कॉन्ग्रुएंट है, ये वाला पी आर है ना, ये सिंगल लाइन दिया हुआ है, देखो single line P R congruent है किससे, आर टी से होगा, यानी कि टी आर से होगा, सॉरी दो बार लिख दिया कॉन्ग्रुएंट, ठीक है। पी आर जो है वो कॉन्ग्रुएंट है साइड आर टी से, ये सबसे पहला साइड एक प्रूफ हो गया। दूसरा चीज यहां पे है कि आप देखो कि एंगल जो है यहाँ पे पी आर क्यू, ये जो एंगल दिख रहा है पी आर क्यू, ये एंगल कॉन्ग्रुएंट है, ये एंगल जो है ना पी आर क्यू, ये वाला एंगल कॉन्ग्रुएंट है किससे, इससे कॉन्ग्रुएंट हो जाएगा जिसका नाम है यहाँ पे टी आर एस। तो angle P R Q T R S से कॉन्ग्रुएंट है, क्यों कॉन्ग्रुएंट है, रीजन क्या है इसका बताओ मुझे। तो रीजन ये है दोस्तों कि ये जो है वर्टिकली अपोजिट एंगल है, एक के पीछे एक एंगल है ना, वर्टिकली अपोजिट, मैंने आपको बताया था, ये तो आपको गिवन दिया हुआ है, ये साइड जो है दोनों कॉन्ग्रुएंट है, ये आपको तो पहले गिवन दिया था, ये हो गया साइड, ये हो गया एंगल। अब एक और साइड आप देखो तो ऑलरेडी दिया हुआ है कि जो मेरा साइड क्यू आर है वो कॉन्ग्रुएंट है, साइड जो मेरा क्यू आर है वो कॉन्ग्रुएंट है किससे, आर एस से, साइड आर एस से कॉन्ग्रुएंट है, ये भी आपको क्या है गिवन दिया हुआ है। तो यानी कि आपने एक चीज देख लिया कि ये मेरा हो गया साइड, ये मेरा हो गया एंगल और ये हो गया मेरा साइड। यानी कि इन शॉर्ट अगर मैं बोलूं कि ये दोनों जो ट्रायंगल जो हमने माना था, ट्रायंगल पी आर क्यू और दूसरा जो ट्रायंगल माना था एंगल टी आर एस, ये दोनों क्या हो जाएंगे आपस में कॉन्ग्रुएंट हो जाएंगे। क्यों कॉन्ग्रुएंट हो जाएंगे, by which test, side angle side test. तो आप बोल सकते हो by side angle side test, ये जो है आपस में कॉन्ग्रुएंट प्रूफ होते हैं यहाँ पे। क्लियर है? तो उम्मीद करता हूं कि ये आपको समझ में आ गया होगा। इसको मैं हेडलाइन कर देता हूं, ये दोनों ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट होंगे by side angle side test, ठीक है। अब रिमेनिंग जो बच गया उसको लिख दो। तो रिमेनिंग क्या बच रहा है हमारे पास, देखो ये तो आपने हटा दिया, इसको जरूरत नहीं है अभी, ये तो आपने प्रूफ करके दिखा दिया। अब क्या बच रहा है, एक तो एंगल मेरा बच रहा है ये वाला, ये वाला एंगल बच रहा है, यानी कि अगर मैं बात करूं इसको कि इसको हम लोग बोलेंगे आ, एक तरीके से आ, आपका ये पी वाला एंगल है ना, हाँ, तो इसको हम लोग बोलेंगे, एक तो आप देखो साइड वाला पहले लेता हूं मैं, ठीक है। ये जो साइड होगा पी क्यू, ये एस टी से कॉन्ग्रुएंट हो जाएगा क्योंकि ऑलरेडी पी आर और पी क्यू आर ये आपस में कॉन्ग्रुएंट तो पहले से गिवन में दिया था, लेकिन जो बच गया ये साइड बच गया है, यानी कि जो मेरा साइड है पी क्यू ये मेरा कॉन्ग्रुएंट हो जाएगा किससे, पी क्यू कॉन्ग्रुएंट हो जाएगा एस टी से। क्यों कॉन्ग्रुएंट हो जाएगा, क्योंकि हम लोग को पता है जब दोनों ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट है तो जो रिमेनिंग साइड होगा वो भी कॉन्ग्रुएंट हो जाएगा because of congruent side of congruent triangle CSCT से, ठीक है। एंगल क्या बच रहा है यहाँ पे आप देखोगे तो एक मेरा आरपीक्यू है, यानी कि आरपीक्यू, ये जो दिख रहा है आपको ये एंगल जो मैं आपको बता रहा था, आरपीक्यू जो है एंगल आरपीक्यू ये भी कॉन्ग्रुएंट है। किससे कॉन्ग्रुएंट है दोस्तों, आप देखोगे आरपीक्यू जो है वो कॉन्ग्रुएंट है यहाँ पे पी टी एस से, यानी कि आप देखोगे ये जो एंगल है, यानी कि ये वाला एंगल जो है आरपीक्यू जो है वो आरटीएस से भी कॉन्ग्रुएंट है, आरटीएस भी बोल सकते हो आप सीधा सीधा एंगल आरटीएस। जब आरपीक्यू मेरा ये वाला है तो आरटीएस भी है, इससे कॉन्ग्रुएंट हो जाएगा, क्यों, corresponding angle of congruent triangle, ठीक है ना। और कोई क्या बच रहा है एंगल, ये वाला एंगल भी बच रहा है जिसका नाम है पीक्यूआर ना, तो पीक्यूआर भी जो है वो कॉन्ग्रुएंट हो जाएगा, यानी कि एंगल पीक्यूआर जो है वो किससे कॉन्ग्रुएंट हो जाएगा, क्या बच रहा है इसके साथ में, ये वाला बच रहा है, यानी कि इसका नाम क्या रख दूं मैं, टीएसआर, angle T S R से ये भी कॉन्ग्रुएंट है। क्यों कॉन्ग्रुएंट है? Corresponding angle of congruent triangle. कितना सिंपल है दोस्तों, आप ये बताओ, खत्म हो गया, और कुछ करना नहीं है इसमें। क्लियर है? तो उम्मीद करता हूं कि ये भी एग्जांपल आपको बहुत ही इजीली समझ में आ गया होगा। बहुत सिंपल एग्जांपल है, बस आपको और कुछ नहीं करना है, इसको प्रूफ करके दिखाना है कि ये दोनों कॉन्ग्रुएंट है कि नहीं। हो गया? ओके, अब इसके बाद का जो एग्जांपल है, क्वेश्चन नंबर वन का सेकंड करा दिया, थर्ड एग्जांपल मैं आप लोग को होमवर्क दे रहा हूं एंड उसके बाद क्वेश्चन नंबर टू के ऊपर सीधा जंप करता हूं, जो कि एक छोटा सा एकदम एग्जांपल है। इसको क्या है, कैस, कैसे करना है वो मैं आपको बता दूंगा। इसको मैं पहले रफ कर लेता हूं, फिर हम लोग आज का लेक्चर को स्टॉप करेंगे और इसी के साथ हमारा चैप्टर भी जो है वो खत्म हो जाएगा। तो ध्यान से देखिएगा, हर एक चीज आपको हंड्रेड परसेंट क्लियर होने वाला है। ओके, सीधा चलते हैं क्वेश्चन नंबर टू की तरफ। ये एक्सरसाइज में, ये प्रैक्टिस सेट में चलते हैं सीधा question number two. Question number two क्या दिया है, किस प्रकार दिया है, तो एक डायग्राम है, सबसे पहले वो आपको मैं ड्रॉ करके दिखाता हूं। यहाँ पे क्या दिया हुआ है कि इस प्रकार आपको कुछ एक डायग्राम दिया हुआ है, ठीक है। मैं आपके लिए बना रहा हूं यहाँ पे, थोड़ा सा आप ध्यान से देखोगे तो क्लियर हो जाएगा आपको, ठीक है ना। ओके ओके, इस प्रकार का एक डायग्राम है जिसका नाम है ए, इसका नाम है बी, ठीक है, इसका नाम है C and this is D point and this is E point. ये आपको एक डायग्राम दिया हुआ है जिसमें बोला है कि ये जो साइड है, ये दो साइड है आपस में कॉन्ग्रुएंट है, ऐसा उन्होंने बोल के रखा हुआ है। और क्वेश्चन क्या बोला है, क्वेश्चन किस प्रकार बोला है, सबसे पहले वो समझने की कोशिश करते हैं। तो बोला ये है कि ये फिगर में आपका जो सेगमेंट एडी जो है वो ईसी से कॉन्ग्रुएंट है, वो दिख भी रहा है यहाँ पे, उन्होंने बोल के रखा हुआ है। एंड बोला ये है कि अगर हमें ये ट्रायंगल और ये ट्रायंगल को प्रूफ करके बताना है या फिर प्रूफ हो जाता है कि ये दोनों एंगल लाइक कॉन्ग्रुएंट है, वो भी इन्होंने बोल के रखा है कि कौन से टेस्ट से कॉन्ग्रुएंट है ये लोग, angle angle side A A S test से ये लोग ऑलरेडी कॉन्ग्रुएंट है। एंगल एंगल साइड ये टेस्ट से जो है ऑलरेडी कॉन्ग्रुएंट है। तो हमें बताना है कि कौन सा एडिशनल इंफॉर्मेशन और लगेगा इसमें कि हम लोग बता सके कि वो एंगल एंगल टेस्ट से कॉन्ग्रुएंट है। तो यहां पे हम लोग सबसे पहले नजर डालेंगे कि आपको एक चीज इन्होंने बोल के रखा है कि दो मेरा जो ट्राइंगल है, कौन सा ट्राइंगल एबीडी जो है और सीबीई, क्या मैं बोलूंगा इन ट्राइंगल एबीडी और दूसरा मेरा ट्रायंगल क्या है सीबीई। ये दोनों ट्रायंगल में आप देखोगे तो उन्होंने एक चीज बोल के रखा है कि जो मेरा सेगमेंट है एडी वो मेरा कॉन्ग्रुएंट है किससे, ईसी से। ईसी से क्या है, कॉन्ग्रुएंट है, इन्होंने बोल के रखा है, ये गिवन है, ये ऑलरेडी उन्होंने बोल के रखा है, ठीक है ना, ये उन्होंने बोल के रखा है गिवन है। और उसके बाद आप देखोगे एक और ट्रायंगल आपको एंगल नजर आ रहा है, एंगल एबीडी जो है, एंगल एबीडी जो है वो कॉन्ग्रुएंट हो जाएगा मेरा सीबीई से। क्यों हो जाएगा कॉन्ग्रुएंट, क्योंकि ये वाला एंगल और ये वाला एंगल आपस में क्या हो जाएगा, वर्टिकली अपोजिट एंगल हो जाएगा। समझ में आ रहा है दोस्तों मैं क्या बता रहा हूं, ये दोनों एंगल भी कॉन्ग्रुएंट हो जाएगा। तो ऑलरेडी एक एंगल आपको मिला हुआ है, एक साइड मिला हुआ है, यानी कि आपको अगर angle side angle angle side आपको बताना है तो एक एंगल आपको मिला, दूसरा साइड मिला, तो मतलब एक और एंगल आपको बताना पड़ेगा कि वो एंगल अगर होता तो हम लोग ये एंगल एंगल साइड से बता सकते थे। कौन से वो एंगल हो सकते हैं, अगर आप ध्यान से देखोगे तो ये तो आपने बता दिया, तो कौन से दो एंगल हो सकते हैं, या तो वो ये एंगल हो सकता है या तो वो ये, ये एंगल होगा। तो ये होगा तो इससे कॉन्ग्रुएंट हो जाएगा, ये वाला इससे कॉन्ग्रुएंट हो जाएगा, तो बस लिख दो उसको, या तो ये या तो ये। तो हमें जो एडिशनल इंफॉर्मेशन चाहिए, एडिशनल इंफॉर्मेशन जो हमें चाहिए is needed is needed to proof, to proof that कि ट्रायंगल जो है मेरा ए बी डी वो मेरा कॉन्ग्रुएंट है ट्रायंगल सी बी ई से, वो है, वो चाहिए हमें। क्या चाहिए हम लोग को? सबसे पहले तो हम लोग बता सकते हैं कि एंगल ए, ठीक है, डी और बी, ये वाला, ये वाला, ये वाला triangle, angle, angle A D B जो है अगर वो कॉन्ग्रुएंट होता, एंगल ए डी बी जो है वो कॉन्ग्रुएंट होता एंगल सी ई बी से, यानी कि इससे, ये वाला इससे ही होगा ना ऑब्वियसली, तो एंगल सी ई बी से अगर ये कॉन्ग्रुएंट होता तो ये एक एंगल हो जाता, ठीक है ना, ये एक एंगल हो जाता, दूसरा ये एक एंगल हो जाता और ये साइड, यानी कि एंगल एंगल साइड हो जाता, तो हमारा ये टेस्ट प्रूफ हो जाता। तो या तो ये हो सकता है या तो और ये हो गया सबसे पहला आंसर, मतलब ये भी हो सकता है, या तो एक और एंगल बच रहा है ना, ये वाला भी, तो ये वाला भी एंगल हो सकता है जिसका नाम है दोस्तों अगर मैं बात करूं बी डी ए बी, यहां पे डी ए बी आप ले लो, एंगल डी ए बी अगर वो कॉन्ग्रुएंट होता मेरा, किससे कॉन्ग्रुएंट होता यहाँ पे, अगर यहाँ पे होता वो ई सी बी से, यानी कि देखो ई सी बी यानी कि ये वाला, तो अगर ये वाला इससे कॉन्ग्रुएंट होता तो भी काम चल जाता ई सी बी से। तो अगर ये दोनों के दोनों आप देखोगे या तो ये आंसर आएगा या तो ये आंसर आएगा, तो दोनों में से कोई भी हो सकता है। तो ये एंगल, ये एंगल और साइड, तो एंगल एंगल साइड से प्रूफ हो जाता कि ये दोनों ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट है, या तो ये भी लेते तो ये भी एंगल ही है, तो एंगल एंगल साइड से ये भी प्रूफ हो जाता। तो बस यही है, आपको बस बताना था कि कौन सा वो एक्स्ट्रा एडिशनल इंफॉर्मेशन था दो जो आप बता सकते हो कि ये एंगल एंगल साइड टेस्ट से यहाँ पे करस्पॉन्ड होता है और ये दोनों ट्रायंगल जो है कॉन्ग्रुएंट प्रूफ होता है। क्लियर दोस्तों? तो यही था हमारा सॉल्यूशन। उम्मीद करता हूं कि आपको ये चीज समझ में आ गया होगा, बहुत सिंपल सा था। और इसी के साथ हमारा ये जो प्रैक्टिस सेट है जिसका नाम है प्रैक्टिस सेट नंबर 13.2, ये होता है फाइनली कंप्लीट। एंड इसी के साथ हमारा जो चैप्टर है chapter number 13 congruence of triangle, ये भी होता है टोटली कंप्लीट। ठीक है दोस्तों, तो आज के लिए इतना ही। जल्द मिलेंगे हमारे अगले लेक्चर में, जिसमें हम लोग आपके लिए ऐसे ही बेहतरीन एक और चैप्टर की शुरुआत करेंगे और भी बेहतरीन एग्जाम्पल्स की शुरुआत करेंगे। तो आज के लिए इतना ही। ये वीडियो आपको कैसा लगा और ये चैप्टर जो कंप्लीट हुआ है कैसा लगा आपको, प्लीज हमें कमेंट करके बताइएगा, अपनी राय और सजेशन जरूर से दीजिएगा दोस्तों। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया, यूजफुल लगा है फ्रेंड्स, तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने सारे फ्रेंड्स लोगों को फटाफट से शेयर कर देना। एंड अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर देना ताकि जब भी हम लोग वीडियो लेकर आएंगे ना आप लोग को नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। ठीक है फ्रेंड्स, तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में। ये वीडियो देखने के लिए thank you and good bye.